Good morning all of you. RBS degree college Meja Khas के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे सभी छात्रों का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। छात्रों, आज जो है B.Sc Ag fourth semester के अंतर्गत जो आपका सब्जेक्ट है introductory agrometeorology and climate change के अंतर्गत जो आपका टॉपिक है जो है वो है nature and properties of solar radiation, solar constant और Depletion of Solar Radiation. इसका अर्थ ये हुआ छात्रों जो है कि सौर विकिरण की प्रकृति क्या है, ठीक है, और उसका गुण क्या है। फिर सौर स्थिरांक और सौर विकिरण का ह्रास या हानि क्या है, आज इसी के विषय में जो है हम लोग को छात्रों अध्ययन करना है। क्योंकि जो आपका मेट्रोलॉजी है, ये जो विज्ञान है, जलवायु विज्ञान जो है, इसके अंतर्गत जितने भी आपके थर्मल पावर प्लांट और सौर ऊर्जा प्लांट, ये सारी चीज़ें जो है, जो आपके सूर्य के प्रकाश से जो है उनके तरंगों के द्वारा जो है एक विद्युत पैदा करके जो है उसे एक जगह स्टोरेज करके सप्लाई करके उससे कई जो है कार्य किए जा रहे हैं। जैसे जो है आपके इस आधुनिक युग में जो आपके जो है नलकूप हैं वो जो है सौर ऊर्जा के द्वारा चलाए जा रहे हैं, और आपके जो है कुछ लाइट्स भी जो है सौर ऊर्जा के द्वारा जो है एक तरीके से जो है विद्युत उत्पन्न करके जो है प्रकाश लिया जा रहा है। फिर उसके बाद जितनी ही जो है वैज्ञानिक तरीके से अगर इस आधुनिक युग में जो हमारे वैज्ञानिक हैं वो अपने आविष्कार के थ्रू जो है धीरे-धीरे जो है कई जो है ऐसे साधन और सामग्रियां हैं जिन्हें सौर ऊर्जा के माध्यम से जो है चलाई जा रही हैं या उसे प्रकाश में तब्दील किया जा रहा है। ये सारी चीज़ें जो है आपके सौर विकिरण के द्वारा ही जो है छात्रों संभव है, ठीक है, क्योंकि आने वाले वक्त में जो है सौर ऊर्जा मुख्य जो है एक तरीके से ऊर्जा का साधन होगा छात्रों, ठीक है। आइए स्क्रीन पर चलते हैं, इसके विषय में अध्ययन किया जाए। सौर विकिरण जो है क्या है, पहले हम इसे आपको बतलाते हैं छात्रों। जो है विकिरण शब्द से परमाणु बम, हैजामत एक शब्दावली है छात्रों जो है, जिसे एक इंग्लिश वर्ड से जो है दर्शाया गया है। सूट और खतरनाक परमाणु कचरे की छवियां उभर कर उभर कर आ सकती हैं, लेकिन इस शब्द का अर्थ कहीं अधिक हानि रहित भी होता है, जो कि विकिरण के द्वारा जो है आज के समय में जो भी आधुनिक युग में छात्रों जो है विद्युत का एक साधन बन रहा है, ये ज़्यादातर हार्मफुल नहीं है। मतलब ये ज़्यादा जो है आपके प्रकृति को जो है हानि नहीं पहुंचाते हैं, मनुष्यों को हानि नहीं पहुंचाते हैं, जानवरों और पौधों और पत्तियों को ये हानि सौर विकिरण नहीं पहुंचाते हैं। मगर कहीं पे इनका अगर तरंग दैर्ध्य जो है एक डायरेक्टली अगर किसी पदार्थ या किसी चीज़ पे अगर पड़ता है छात्रों जो है, तभी जी ये हार्मफुल जो है हो सकता है छात्रों, ठीक है। फिर उसके बाद विकिरण की व्युत्पत्ति लैटिन के रेडियोरे से उत्पन्न हुई है, जिसका सीधा सा अर्थ है किरणें उत्सर्जित करना, ठीक है। ये जो पॉइंट है छात्रों जो है ये आपके जो है कई एग्जामों में जो है परीक्षाओं में पूछा जाता है, तो इसे आप ध्यान में रखिएगा जो है कि सौर विकिरण की जो उत्पत्ति होती है वो लैटिन के जो है रेडियो रे से जो है उत्पन्न हुई है, जिसका अर्थ होता है कि किरणें उत्सर्जित करना, ठीक है। फिर उसके बाद परमाणु कचरे के मामले में विकिरण का मतलब अक्सर गामा किरणों से जो है या दर्शाया जाता है या उसे प्रदर्शित किया जाता है। जो आपका गामा किरणें हैं, अल्फा बीटा गामा जो है, इसके द्वारा जो है इन सौर विकिरणों को जो है एक तरीके से दर्शाकर और इन्हें कुछ ऐसे चीज़ों में परिवर्तित किया जाता है कि जिससे ये जो है किसी विद्युत में जो है परिवर्तित होके किसी संयंत्र या जैसे मोटर आ, मोटर वाहन हो गए, इन सब चीज़ों को जो है चलाने में जो है प्रयोग किया जा रहा है छात्रों, ठीक है। फिर उसके बाद जो उच्च ऊर्जा वाले फोटान होते हैं जो मानव कोशिकाओं और डीएनए और या अल्फा और बीटा कणों को नुकसान पहुंचा सकते हैं, जो प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित करते हैं, जो समान रूप से खतरनाक हो सकते हैं। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारा सौर विकिरण है इसके द्वारा जो है कई किरणों का जो है एक तरीके से उद्गम होता है, जो अल्फा बीटा गामा, फिर उसके द्वारा जो है आपका न्यूट्रॉन है, और प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की भी जो है एक तरीके से उत्सर्जन करते हैं जो है, ठीक है। जो समान रूप से अगर देखा जाए तो ये किरणें जो है एक पर्यावरण और मानव के लिए बहुत ही नुकसानदायक हो सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद सौर विकिरण जो है प्रकार को इस सूर्य के पृथ्वी तक और वायुमंडल के माध्यम से लाया जाता है या लाता है। तो विकिरण शब्द का इतना नकारात्मक अर्थ नहीं हो सकता है, ठीक है। सौर विकिरण की परिभाषा केवल सूर्य के प्रकाश की विद्युत चुम्बकीय तरंगे हैं। सौर विकिरण या उपविकिरण तीन प्रमुख प्रकारों में आता है। पहला जो है दृश्य प्रकाश, दूसरा आपका अवरक्त प्रकाश, तीसरा जो है पराबैंगनी प्रकाश जो है छात्रों। मतलब सौर विकिरण को जो है तीन जो है एक तरीके से तरंगों में डिवाइड किया गया है, दृश्य प्रकाश, अवरक्त प्रकाश और आपका पराबैंगनी प्रकाश। सौर विकिरण को इन तीन प्रकाश में जो है परिवर्तित किया जाता है। फिर उसके बाद आता है कि सौर विकिरण प्रकृति और उसके गुण क्या हैं। सौर विकिरण जिसे अक्सर सौर संसाधन या केवल सूर्य का प्रकाश कहा जाता है, सौर द्वारा सूर्य द्वारा उत्सर्जित विद्युत चुम्बकीय विकिरण के लिए एक सामान्य शब्द है। विभिन्न प्रौद्योगिकियों का उपयोग करके सौर विकिरण को कैप्चर किया जा सकता है और ऊर्जा के उपयोग रूपों जैसे गर्मी और बिजली में बदल दिया जाता है। मतलब जो गर्मी के समय इसे जो है बिजली के रूप में जो है परिवर्तित करके कई जो है यंत्रों का एक तरीके से संचालन किया जा सकता है आपके सौर विकिरण के द्वारा। जो चीज़ें छात्रों आज आप लोग अपने सामने आप देख रहे हैं कि सौर ऊर्जा का प्लांट जो है लगाया जा रहा है और किसानों को ये कहा जा रहा है कि आप लोग जो है सौर ऊर्जा का उपयोग करिए और अपनी किसानी अच्छे तरीके से करिए, क्योंकि ये जो है सूर्य के किरण के द्वारा जो है आप इस संयंत्र को अच्छे तरीके से चला सकते हैं और भूमिगत जल को आप बाहर निकाल सकते हैं जो है, ठीक है। फिर उसके बाद आता है सौर स्थिरांक जो है। सौर स्थिरांक जो है सूर्य से एक खगोलीय इकाई दूरी किसी दिए गए क्षेत्र द्वारा प्राप्त ऊर्जा की मात्रा को मापता है सौर स्थिरांक आपका छात्रों जो है, ठीक है। फिर उसके बाद अधिक विशेष रूप से यह प्रति इकाई क्षेत्र में माध्य सौर विद्युत चुंबकीय विकिरण, कुल सौर विकिरण को मापने वाला एक फ्लैक्स घनत्व होता है आपका सौर जो है स्थिरांक छात्रों, ठीक है। फिर उसके बाद इसे किरणों के लंबवत सतह पर मापा जाता है, जो सूर्य के एक खगोलीय इकाई एयू लगभग सूर्य से पृथ्वी की दूरी के जो है एक तरीके से मापने का एक स्थिरांक है। सौर स्थिरांक में संपूर्ण विद्युत चुंबकीय स्ट्रेपक विकिरण शामिल हैं। उपग्रह द्वारा इसे सौर न्यूनतम पर 1.361 किलोवाट प्रति वर्ग मीटर से जो है इसे माप सकते हैं आप छात्रों जो है, ठीक है। फिर आधुनिक जो है को डाटा जो है वैज्ञानिक अर्थ में सौर स्थिरांक एक भौतिक स्थिरांक नहीं है, अर्थात यह फ्लैग स्थिरांक या प्रकाश की गति की सतह तरह नहीं है जो भौतिक में बिल्कुल स्थिर है। मतलब जो फिजिकली अगर देखा जाए, भौतिकी स्तर से अगर देखा जाए तो सौर स्थिरांक आपका जो है एक तरीके से स्थिर होता है, ठीक है। जो सूर्य और पृथ्वी के दूरी को जो है एक मापने का एक जो है मापक यंत्र आप मान लीजिए उसको, ठीक है छात्रों। फिर उसके बाद सौर स्थिरांक एक भिन्न मान का औसत है। पिछले 400 वर्षों में इसमें 0.2 प्रतिशत से भी कम का अंतर आया है। अरबों साल पहले यह काफी कम था। इस स्थिरांक का उपयोग विकिरण दबाव की गणना में किया जाता है, जो सौर पाल पर बल की गणना में सहायता करता रहता है। फिर आता है कि सौर विकिरण का जो आपका ह्रास है, कैसे हानि होती है, उसे हम आपको बतला रहे हैं छात्रों कि विकिरण का ह्रास यदि सूर्य के विकिरण को फिल्टर न किया गया या समाप्त नहीं किया गया तो किसी तरह हमारा ग्रह जल्द ही जीवन के लिए बहुत ही गर्म हो जाएगा, जो अस्तित्व के लिए बहुत ही नुकसानदायक होगा, ठीक है। क्योंकि छात्रों जो है अगर सौर विकिरण, सूर्य का प्रकाश अगर डायरेक्ट जो है अगर हमारे पृथ्वी पर अगर पड़ता है तो यहाँ पे जो भी हमारी वनस्पति, जीव जंतु और मनुष्य हैं वो जलकर जो है राख हो जाएँगे, क्योंकि उन तरंगों का जो है एक तरीके से वेग बहुत तेज होता है और बहुत ही गर्म होता है। तो जो आपके वायुमंडल में जो है ओजोन परत होती है उसे वो फिल्टर करके जो है तब जो है पृथ्वी पर जो है भेजता है, और तब भी उसका तापमान ज़्यादा होता है, मगर यहाँ के वायुमंडल के द्वारा जो है इसे जो है एक तरीके से संतुलित जो है बनाया जाता है छात्रों, ठीक है, जो कि आपके पेड़ पौधे उस संतुलन को बनाते हैं। फिर उसके बाद अब हमें इस बात पर विचार करना चाहिए कि सूर्य की गर्मी कैसे होती है, ऊर्जा बिखरी और खत्म दोनों होती है। यह है के माध्यम से फैलाव, बिखरना, प्रतिबिंब और अवशोषण जो है एक तरीके से सूर्य के प्रकाश के द्वारा ही जो है ये सारी चीज़ें जो है होना संभव होता है छात्रों। तभी हम सूर्य के प्रकाश का जो है सदुपयोग सही से जो है कर पाएंगे छात्रों। ठीक है, फिर फैलाव की पृथ्वी का जो अक्ष है वो 231 बटे टू अंश सेल्सियस के कोण पर झुका हुआ है। यह झुकाव के कारण सूर्य की किरणें प्राप्त होती हैं। आपतन के विभिन्न कोणों पर पृथ्वी की सतह पृथ्वी की स्थिति के आधार पर जब सूर्य का किरणें पृथ्वी की सतह पर लंबवत नहीं हैं, ऊर्जा बिखर जाती हैं। यह व्यापक व्यापक स्तर पर फैल जाती हैं। यदि उपलब्ध ऊर्जा पहुंच रही है तो वायुमंडल स्थिर है और बड़े पैमाने पर फैला हुआ है। क्षेत्र किसी भी बिंदु पर ऊर्जा का मात्रा क्षेत्रफल घटता है, इसीलिए तापमान कम होता रहता है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारा सौर विकिरण है, जो सौर की हास है जो है वो अगर हमारे वायुमंडल में अगर तापमान जो है गर्म है तो वो धीरे धीरे 101% कम उसका टेम्परेचर जरूर होगा, क्योंकि जब वो वायुमंडल के संपर्क में आता है तो वहाँ पे उसके टेम्परेचर कई जगह बिखर जाते हैं, जिससे उसका तापमान जो है धीरे धीरे कम हो जाता है। ठीक है, फिर उसके बाद वायुमंडल में सूर्यताप का फैलाव किसके कारण होता है उसे हम आपको बतला रहे हैं कि पृथ्वी का घूर्णन सूर्यताप का फैलाव भी होता है। सभी अक्षांशों में ऋतुओं के साथ स्थान विशेषकर ध्रुवीय क्षेत्रों के अक्षांश प्रकीर्णन के बारे में 25% आने वाली सौर विकिरण बिखरी हुई या प्रसारित होती है। वायुमंडल बिखराव एक ऐसी घटना है जो विघटित होती है जब सौर विकिरण हवा और आ, कुछ से होकर गुजरता है तो तरंग दैर्ध्य सभी दिशाओं में विक्षेपित होते हैं और गैसें अणु में परिवर्तित हो जाती हैं। फिर उसके बाद निलंबित कण और पानी वाष्प फिर से निलंबित कण एक प्रिज्म की तरह कार्य करते हैं और विभिन्न प्रकार के रंग उत्पन्न करते हैं। विभिन्न तरंग दैर्ध्य और कण आकार के परिणाम स्वरूप जटिल प्रकीर्णन प्रभाव पड़ता है जो नीला आकाश उत्पन्न करता रहता है। मतलब इसका अर्थ ये हुआ छात्रों जो है कि जो हमारे सूर्य सूर्य के प्रकाश से जो विकिरणें आती हैं तो वो कई जो है कलरों में जो है वो बिखरती हैं, जो आपके आंखों के रिफ्लेक्टन से आपको पता चलता है कि यहाँ पे ये तरंग इस रंग की जो है एक तरीके से बिखरा हुआ है। ठीक है, फिर उसके बाद बिखराव भी है जिम्मेदार सूर्यास्त के समय लाल सूर्य के लिए सूर्योदय के समय बादलों का रंग अलग अलग होते हैं और सूर्यास्त और विभिन्न प्रकार की ऑप्टिकल घटनाएँ वायुमंडल में प्रकीर्णन के सदैव होता रहता है। मतलब जो आपके वायुमंडल में है, जब सूर्य का प्रकाश ढलता है तो उस समय वायुमंडल के आपका रंग अलग होता है, जब सूर्य निकलता है तो उस समय वायुमंडल का आसमान का रंग अलग होता है छात्रों, जो हमेशा परिवर्तित होता रहता है। फिर परंतु हमेशा नाटकीय सेटिंग उत्पन्न नहीं होती है, अर्थात निश्चित विकिरण तरंग धैर्य और कण आकार ऐसी स्थितियाँ जो देखी जा सकती हैं वो सफ़ेद बादल और सफ़ेद धुंध ऐसे तब होते हैं तब नमी अधिक होती है और हवा में मौजूद सामग्री बड़े कण के आकार को कहा जाता है जो परावर्तन प्रसार को बढ़ाता रहता है। मतलब इसका अर्थ यह हुआ छात्रों, जो कि सौर विकिरण जो है एक अपना जो है धुंध के रूप में जो है अपने तरंगों को प्रदर्शित करता है। उसके बाद जो है वहाँ पर जो सामान्य जो लगभग जो तिहाई जो है आपके सौर विकिरण का जो प्रकाश होता है या तरंग दैर्ध्य होता है वो तिहाई प्रकीर्णता विकिरण विसरित आकाश के रूप में पृथ्वी तक पहुँचता है जो है। उसके बाद विकिरण फैला हुआ आकाश विकिरण लगभग जिम्मेदार हो सकता है। 100% विकिरण ध्रुवीय स्टेशनों द्वारा प्राप्त होता है और सर्दियों के दौरान प्रतिबिंब जो उसका सौर विकिरण का बनता है वो जो है हमेशा जो है सर्दियों के टाइम में जो है एक समय के अनुसार जो है परिवर्तित होता रहता है छात्रों। फिर उसके बाद जिससे एक सप्ताह घटना के एक हिस्से को वापस मोड़ देती है, जिस माध्यम से विकिरण आया कोई पदार्थ कुछ सूर्यताप को प्रतिबिंब जो है करते रहते हैं छात्रों जो है। उसके बाद इसका मतलब यह है कि विद्युत चुम्बकीय तरंगे बस वापस लौट आती हैं और अंतरिक्ष में पृथ्वी औसतन 36% परावर्तित करती हैं। सूर्यताप प्रतिशत का परावर्तन का सभी किसी सतह पर तरंग दैर्ध्य को उसके अल्बेडो जो है रूप में जाना जाता है। पृथ्वी का औसतन वेल वेल बेडो जो है 36 से 43% तक जो है चलता रहता है छात्रों। फिर उसके बाद पृथ्वी के 36 से 43% जो सूर्यताप को आपस अंतरिक्ष में परिवर्तित कर देता है। पृथ्वी के एल्बिडो जो है गणना में धारणा में <clears throat> इससे पता चले कि पृथ्वी पर औसतन बादल छाए रहने का प्रतिशत जो होता है वो 52 है। प्रतिशत सभी सतहों की डिग्री समान नहीं होता है छात्रों जो है, क्योंकि जहाँ पे छात्रों जो है बादलों का एक आवागमन जो चलता रहता है हमारे वायुमंडल में, वो हर जगह का रंग और क्या कहते हैं तरंग दैर्ध्यों का जो आने का एक आ, क्या कहते हैं प्रतिबिंब बनता है, वो बहुत ही जो है परिवर्तित होके वो रिफ्लेक्ट मतलब वापस जो है फिर वो जो है वायुमंडल में जो है बादलों में जो है रिफ्लेक्ट के रूप में चलता रहता है छात्रों, ठीक है। फिर उसके बाद जो है आ, सभी सतहों पर परावर्तनशीलता परिणाम स्वरूप उसके पास समान नहीं। एल्बिडो कुछ उदाहरण इस प्रकार दिए हैं कि बादलों की ऊपरी सतह 40 से 80 तक परावर्तित होती है, प्रतिशत लगभग 55 प्रतिशत के औसतन के साथ जो है परिवर्तित होता रहता है। फिर बर्फ की सतहें 80 प्रतिशत से अधिक को प्रतिबिंबित करती हैं और ठंड और ताज़ी बर्फ और कम के लिए आने वाली धूप पुरानी गंदी बर्फ के लिए 50 प्रतिशत जो है प्रभावित जो है होता रहता है छात्रों जो है, ठीक है। फिर भूमि की जो सतह जो नीचे की सरफेस होती है छात्रों जो है वो पाँच प्रतिशत से परावर्तित होती है और अंधेरे जंगलों के लिए आने वाली सूरज की रोशनी तीस प्रतिशत तक जो है शुष्क भूमि में जो है एक तरीके से अपनी जो है तापमान को जो है बना के रखता है। फिर उसके बाद पानी की सतह दो प्रतिशत से प्रतिबिंबित होती है। जब सूर्य की सीधे आ, सिर के ऊपर होता है तो सौ प्रतिशत तक जो है सूर्य दीक्षित पर बहुत नीचे होता है। यह वृद्ध रैखिक नहीं होता है। जब सूर्य की अधिक जो है 36 से 25 ऊपर एल्बोडो दस से कम है तो प्रतिशत सामान्य तौर पर पानी का एल्बिडो काफ़ी कम होता है। जहां संपूर्ण पृथ्वी पर विचार किया जाता है तो बादल होते हैं और एल्बिडो के निर्धारित करने पर सबसे महत्वपूर्ण जो है अपनी भूमिका को निभाते हैं, क्योंकि अगर जो है बादलों में जो है परिवर्तन ना हो छात्रों जो है तो आप ये समझिए जो है कि जो बारिश होने की एक आ, क्या कहते हैं अनुमान लगाया जाता है, उसे आप अनुमान जो है नहीं लगा सकते हैं छात्रों, ठीक है। यहाँ पे ये टॉपिक आपका समाप्त होता है। अगली टॉपिक के साथ उपस्थित होंगे। सभी छात्रों को धन्यवाद।